तृतीय अध्याय है खुड्डिका गर्भावक्रांति। खुड्डिका मीन्स अल्प, गर्भावक्रांति मतलब मिलना, शुक्र और शोणित का मिलना जो होता है, इसमें बताया गया। तीन नंबर श्लोक में देखिए आप, थ्री नंबर श्लोक, इसकी जो हमारी श्लोक की लाइनें दी हुई हैं, तो फिफ्थ लाइन में देखना आप, फिफ्थ लाइन में सुखेन जायते समुदाय एषाम भावानाम मातृजाश्च गर्भ पितृजा आत्मजा सात्म्यजा रसजा अस्ति च खलु सत्वम औपाधिकम इति को आपने हाईलाइट किया। सत्व क्या होता है? औपाधिक होता है, मीन्स आत्मा का दूसरे शरीर के साथ संबंध करने वाला सत्व यानी मन ही होता है, इस तरीके से बताया। तो यहाँ पे गर्भो उत्पत्ति कर भाव बोले गए हैं। वैसे तो फोर्थ चैप्टर में इनकी एक्सप्लेनेशन है कि मातृज भाव, पितृज भाव, पूरे अच्छे से एक्सप्लेनेशन फोर्थ चैप्टर में है, लेकिन यहाँ पे नाम आ गया इनका, तो आप यहीं पेज के ऊपर लिख लीजिए, आपको एटलीस्ट याद होने चाहिए। गर्भोत्पत्तिकर भाव लिखिए, गर्भोत्पत्तिकर भाव, एरो करके लिख लीजिए मातृज, पितृज, आत्मज, सात्म्यज, सात्म्य, सात्म्य जो होता है ना, सात्म्य, मातृज, पितृज, आत्मज, सात्मज, सत्वज और रसज। सत्वज और रसज, इनको आप कैसे याद रखते हैं? माता पिता आसा रस। माता पिता मतलब मातृज और पितृज, आसा मतलब आत्मज और स का मतलब सात्म्यज, रस का मतलब कि हमारा माता पिता आसा रस, रस मतलब रसज और स का मतलब सत्वज होता है। फिर आप देखिए इसी तीन नंबर श्लोक के नीचे जो हमारा श्लोक लिखा हुआ है उसकी हेडिंग है गर्भ के छह भाव विषयक भरद्वाज की शंका। आप जहां पे चैप्टर स्टार्ट हो रहा है ना, तृतीय अध्याय, वहीं पे स्टार लगा के पॉइंट लिखना पिछले पेज पे, शारीर में फर्स्ट संभाषा, शारीर स्थान में पहली संभाषा आई है तृतीय अध्याय में। गर्भ के छह भाव विषयक भरद्वाज की शंका। आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गर्भ के मातृज पितृज भावों का खंडन किसने किया? मतलब आचार्य ने तो बोल दिए कि ये ये भाव होते हैं गर्भ की उत्पत्ति में, एक बार बोला ही था इन्होंने, तो अभी शुरू ही किया था ना तीन नंबर श्लोक में, सीधे ही नेक्स्ट इन्होंने भरद्वाज जो है इन्होंने शंका जता दी, डाउट बता दिया कुछ। तो मातृज पितृज भावों का खंडन भरद्वाज ने किया था, याद रखना है आपने। अब ये कारण नहीं मानते, मीन्स बोलते हैं माता पिता का कारण का इन्होंने खंडन किया। अगर माता पिता को आप गर्भ की उत्पत्ति में कारण मानते हो तो बहुत सी स्त्रियां, बहुत से पुरुष ऐसे होते हैं जो इच्छा रखते हैं कि उनके पुत्र की उत्पत्ति हो, तो उनके अकॉर्डिंग फिर उनको क्यों नहीं होता? या कहीं होते हैं स्त्री पुरुष, सबको इच्छा होती है ना बच्चों की, तो वो उनको क्यों नहीं होते? तो ऐसा बोला गया कि माता पिता कारण नहीं है। फिर आत्मा को बोल देते हैं कि आत्मा गर्भ को कैसे उत्पन्न कर सकती है। हर चीज का खंडन किया एक एक तर्क देके, साथ में क्यों नहीं। फिर साथ में बोलते हैं कि अगर साथ में से ही गर्भ उत्पन्न होता होता तो जो साथ में सेवन करते हैं सिर्फ उनको ही पुत्र आदि होने थे ना, मतलब जो बच्चे होने उनको ही होने थे, और साथ में सेवन करने वालों को तो होना ही नहीं है। फिर इसी तरीके से रस के बारे में बोला, मन के वाला खंडन किया, सारी चीजों का इन्होंने खंडन किया। अब आप देखिए हमारा जो पेज नंबर है एट फाइव फाइव पे पांच नंबर श्लोक लिखा है, एट फाइव फाइव पे पांच नंबर श्लोक, उसके हिंदी में देखिए आत्रेय का सिद्धांत। भगवान आत्रेय ने कहा नहीं, इन सभी भावों के समुदाय से गर्भ की उत्पत्ति होती है। इन्हों-, उन्होंने खंडन क्या करते, एक एक को अलग किया कि मातृज भाव नहीं जी हम मानते, ना हम पितृज भाव मानते हैं किससे उत्पन्न हुई है, ना आत्मा से मानते हैं, उन्होंने खंडन कर दिया। लेकिन अब आत्रेय ने उनको समझाया कि मैं एक से तो उत्पत्ति बोल ही नहीं रहा कि माता से उत्पत्ति होती है, जब ये सभी भाव मिलते हैं तब गर्भ की उत्पत्ति होती है, तो इनके समुदाय से गर्भ बन रहा है, ये उन्होंने कहा, वो याद रखना है आपको। फिर छह नंबर श्लोक में अब यहाँ पे बोला मातृज भाव जो है, यानी इन्होंने बोला हर भाव से कुछ ना कुछ चीजें बनती हैं, ऐसा नहीं कह रहे पूरा गर्भ एक ही भाव से बनता है। तो माता की वजह से कौन-कौन से भाव बनते हैं ये आपको याद रखना चाहिए। आप देखेंगे जैसे हिंदी में ही देख लीजिए, हिंदी की फोर्थ लाइन लास्ट में जैसे त्वचाएं हैं, रक्त है, मांस, मेद, नाभि, ये हाईलाइट करना, नाभि, हृदय, क्लोम, यकृत, प्लीहा, वृक्क, पुरीषाधान, आमाशय, पक्वाशय, उत्तरगुद, अधगुद, क्षुद्रांत, स्थूलांत्र और वपावाहन, ये सारे अंग जो होते हैं वो माता की वजह से बनते हैं बच्चे में, ठीक है। तो ये आप श्लोक से भी देख सकते हैं, श्लोक में भी हमारा फोर्थ लाइन से थर्ड लाइन से स्टार्ट हो रहा है एंड से, नाभि, हृदय, क्लोम, यकृत, वृक्क, बस्ती, पुरीषाधानम, अमाशयश्च, पक्वाशय, उत्तरगुद, अधगुद, क्षुद्रांत्र, स्थूलांत्र, वपा और वपावाहन, ये माता की वजह से। फिर पितृजायश्च गर्भ, पिता की वजह से भी भाव बनते हैं। तो नेक्स्ट पेज पे आप आइए, सात नंबर श्लोक में, अ, इसमें लिखा तद्यथा, हाईलाइट कर लेना पितृज भावों को, केस समश्रु नख लोम दंत अस्थि सिरा स्नायु धमनी शुक्रम च इति। शुक्र तो पिता से ही बनेगा, सिरा स्नायु धमनी ये जो तीन है ना, इनको हाईलाइट जरूर कर लेना। वैसे जब हम सुश्रुत संहिता में पढ़ते हैं ना इसको, तो उन्होंने कुछ नाम देके ऐसे बोला मृदु, मृदु जी, मृदु जानी मात्र जानी, यानी मृदु जो द्रव्य है, सॉफ्ट द्रव्य मीन्स ऑर्गन्स की बात की गई, सॉरी, जो सॉफ्ट ऑर्गन है वो माता से बनते हैं।
अब आपको देखिए सिराएं या धमनियां भी तो सॉफ्ट ऐसे लगती है ना, तो इनमें कंफ्यूजन हो जाती है। तो याद रखना सिराएं हैं, जितनी भी वेन्स हैं, आर्टरीज हैं, स्नायु हैं, वो सब पितृज भाव बोले गए। तो सिरा, स्नायु, धमनी पितृज भाव हैं, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा आत्मज भाव। यहाँ पे बोले गए हैं कि आत्मज भाव हमारे कौन कौन से होते हैं। नाइन नंबर श्लोक में आइए आप राइट पेज पे, नाइन नंबर श्लोक, इसमें जहां पे नाइन ये लिखा है ना नंबरिंग, उसके जस्ट ऊपर देखना एक वर्ड लिखा है, न ही अन्यम सुख दुखियो करता, इसको हाईलाइट करना। इसके अलावा सुख दुख का कर्ता कोई नहीं है, तो ये लाइन आत्मा के लिए बोली गई है, ठीक है। अब दस नंबर श्लोक में आत्मज भाव बोले गए हैं कि आत्मज भाव हैं कौन कौन से। तो सेकंड लाइन में देखा तासु ताशु योनिम उत्पत्ति आयु आत्मज्ञानम, मन पे स्टार लगा लीजिए, मन भी हमारा आत्मज भाव है। इंद्रियाणी, प्राण अपानो, प्रेरण धारण, आकृति पे स्टार लगाना। प्राण हमारी अपान, प्रेरणा, धारणा, आकृति, स्वर्ण वर्ण, सुख दुख, इच्छा, द्वेष, चेतना, धृति, बुद्धि, स्मृति, अहंकार और प्रयत्न, ये आत्मज भाव बोले गए। तो ये आपको याद रखने हैं। शरीर की आकृति, स्वर और वर्ण, ये जरूर याद रखना। हिंदी में चाहे आप हाईलाइट कर लीजिए, जो हिंदी एक्सप्लेनेशन दी हुई है ना उसकी फिफ्थ लाइन में है मन, मन को स्टार लगा लेना या हाईलाइट कर लेना। उससे एक लाइन छोड़ के लास्ट की तरफ लिखा है शरीर की आकृति, स्वर और वर्ण, ये अलग हैं थोड़े। सुख दुख, इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, बुद्धि, अहंकार, ये सबको याद रहेंगे। आयु है, विभिन्न योनियों में जन्म लेना, ज्ञान, ये सब आत्मा की वजह से होते हैं, ये सबको याद रहते हैं। लेकिन मन याद रखना, शरीर की आकृति है, स्वर है और वर्ण, ये भी आत्मज भाव बोले गए हैं। फिर यहाँ पे सात्म्यज भाव बोले गए हैं कुछ, तो ग्यारह नंबर श्लोक देखिए राइट पेज पे, एट फाइव नाइन पेज पे, ऊपर से सिक्स्थ लाइन में देखना आप, ऊपर से सिक्स्थ लाइन मिड में लिखा है तद्यथा वर्ड, तो तद्यथा से आगे स्टार लगा लेना आरोग्य। अगर आप सात्म्य चीजों का सेवन करते हो तभी तो आप आरोग्य रहोगे ना, मतलब बीमारी नहीं होगी कोई, बिल्कुल हेल्दी रहोगे। तो आरोग्यता, अनालस्य, अलोलुपातुम, इंद्रिय प्रसाद, स्वर वर्ण को आपने हाईलाइट किया। स्वर और वर्ण ये हमारा आत्मा की वजह से भी है और सात्म्य की वजह से भी है। और बीज संप्रहर्ष, ये सात्म्यज भाव बोले गए हैं। अब ये भाव चाहे आप एक जगह पे लिख लेना, मतलब अलग-अलग जो हैं, या फिर आप जैसे याद करना चाहो, आगे इनका टेबल भी आएगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। फिर आता है बारह नंबर श्लोक, ये रसज भाव के बारे में बोला। तो फोर्थ लाइन में देखना श्लोक की लास्ट लाइन में, फोर्थ लास्ट तद्यथा श्री रस से हाईलाइट करना अभिनिवृत्ति अभिवृद्धि। रस से ही हमारा शरीर बना है, बढ़ता भी रस की वजह से है। प्राणान अनुबंध है, प्राणों का अनुबंध बनना, तृप्ति को आपने हाईलाइट किया, पुष्टि और उत्साह, ये हमारा सब रस की वजह से भी होता है। तो आपसे को एक बार बीएचयू में क्वेश्चन पूछा हुआ था कि गर्भ के शरीर की अभिनिवृत्ति और उसकी वृद्धि कौन से भाव पे आधारित होती है। ऑप्शन थे सात्म्यज, सत्वज, आत्मज या फिर रसज। तो रस से ही तो बढ़ता है ना शरीर, बना भी रस से ही है, बढ़ता भी रस से ही है, तृप्ति भी, उत्साह भी, प्राणों का अनुबंध भी रस की वजह से ही होगा। नेक्स्ट हमारा आता है मानस भाव बोले गए, सत्वज भाव मीन्स तेरह नंबर श्लोक में, थर्टीन नंबर श्लोक, ऊपर से एट्थ लाइन में देखना, ऊपर से एट्थ लाइन तद्यथा करके लिखा बीच में, तद्यथा तो भक्ति, शील, शोच, द्वेष, स्मृति, मोह, त्याग, मात्सर्य, शोक, भय, क्रोध, तंद्रा, उत्साह पे स्टार लगा लीजिए आप। उत्साह तेरह नंबर श्लोक की नीचे से थर्ड लाइन जो है उत्साह, उसमें लिखा हुआ है वर्ड बिल्कुल मिड में, तो उत्साह, तैक्ष्ण्य, मार्दव, गांधीर्य, अनवस्थित्वम, ये सारे क्या है सत्वज जो भाव हैं वो बोले गए हैं। नेक्स्ट आप आइए पेज नंबर eight six two, eight six two, इसमें टेबल के फॉर्म में बनाया गया मात्रज आदि जो भाव हैं कि कौन से होते हैं, इसकी टेबल बनाई हुई है। मतलब त्वक, लोह, नाभि, हृदय, ये सब जो है हमारे मात्रज हैं। पितृज में आप याद रखना जो लास्ट के हैं हमारे सिरा, स्नायु, धमनी, इनको याद रखना। आत्मज में हमारा मन और इंद्रियों वाला जो पॉइंट है वो, स्वर और वर्ण, आकृति, ये आत्मज में याद रखना। सात्म्यज में हमारा आरोग्य है। लाइन अगर आपको लिख के देगा तो ऑब्वियसली शुरू से देंगे तो शुरू से आरोग्य वर्ड करके लिखा होगा, समझ जाना सात्म्य से आप आरोग्य रहोगे। और स्वर और वर्ण भी सात्म्य में है। रस की वजह से शरीर बना है, बढ़ता भी है, प्राणों का अनुबंध, तृप्ति, पुष्टि, उत्साह उससे होगा। फिर सत्वज में द्वेष, स्मृति, उत्साह, ये सब होता है। आप पेज के टॉप पर लिखिए, अलग अलग लिखने हैं ये वर्ड, माता पिता, माता अलग लिखिए, फिर थोड़ा सा स्पेस पिता, फिर लिखिए आ, फिर सा, मतलब माता पिता आशा रस, र और स, थोड़ा स्पेस पे लिखना, माता पिता आशा रस, बोलने याद रखने के पर्पज से यही याद रखना, माता पिता आशा रस, पर थोड़ा स्पेस दे के लिखा आपने। तो माता के नीचे लिखिए बीस, मातृज भाव होते हैं हमारे बीस, पितृज भाव होते हैं दस, आत्मज भाव होते हैं उन्नीस, सात्म्यज होते हैं आठ, रसज होते हैं छह। रस तो छह होते ही है ना, आपको पता है, मधुर अम्ल लवण कटु तिक्त कषाय, तो इससे याद रखना रसज भाव तो छह है। जो सत्वज है मन वाले हमारे अठारह, तो बीस दस उन्नीस आठ छह अठारह, इस तरीके से ये आपको नंबरिंग याद हो जाएगी। अब आप लिखिए कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद होने चाहिए। सर लिखिए, सर, स और र, सर, और एरो करके लिख लीजिए उत्साह। सर में उत्साह है, टीचर जो है आपका सर, उसमें उत्साह, या फिर रस करके लिख लो, रस से उत्साह मिलेगा आपको। तो रस का मतलब यहाँ पे क्या है कि जो उत्साह है हमारा वो रसज भाव भी है और सत्वज भाव भी है, जो दोनों में आया वो चीजें आपको याद होनी चाहिए ना। तो रसज भाव में भी आया और सत्वज भाव में भी आया। फिर आसा वर्ड लिखिए, आसा, आ और सा, एरो करके लिख लीजिए स्वर और वर्ण। स्वर की मतलब अच्छी वॉइस हो, वर्ण अच्छा हो, कॉम्प्लेक्शन अच्छा हो, इसकी तो सबको आस होती है ना। आशा किसकी है? स्वर और वर्ण की। मीन्स जो ये स्वर है और वर्ण है ये हमारा आत्मज भाव भी है। आशा का मतलब अ से आत्मज भाव, स से सात्म्यज भाव। सा वर्ड है ना सा, तो याद रखना सा मतलब सात्म्य और अकेला स सत्वज के लिए आएगा। तो स्वर वर्ण की आशा, आत्मज और सात्मज भाव है। फिर देखिए स्मृति आम से द्वेष, स्मृति आम से द्वेष, इसका क्या मतलब है? स्मृति आम से द्वेष, स्मृति है जो और द्वेष है, ये क्या है हमारा आम मतलब आत्मज और मन, क्योंकि आशा वाला हम कर चुके हैं ना, फिर आस और आशा में आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए आम बोला हमने। तो स्मृति को आम से द्वेष है। आम का मतलब क्या है? आत्मज और मन वाला, मतलब मन वाला सत्वज होता है, तो आत्मज भाव है और जो हमारा मन वाला यानी सत्वज भाव है, उन दोनों में इंक्लूड किया है स्मृति और द्वेष को। तो ये जो दो दो हैं जो इनमें आए हैं वो हमने आपको बताए। अब फिर से जो भरद्वाज है उन्होंने आत्मा आदि जो विषय है उन पे अपनी शंका जताई है। ये जो नीचे श्लोक लिखा है ना फिफ्टीन नंबर, इन्होंने जो वो शंका जताई है इस पे। शंका बोलते हैं कि आप बोल रहे हो कि मनुष्य से मनुष्य की उत्पत्ति हो रही है, मतलब ऐसे उत्पन्न हो रहा है, तो जिसके जो माता पिता है, मतलब मनुष्य से मनुष्य की उत्पत्ति हो रही है, तो ये बात मान लीजिए जैसे जड़ होते हैं जो मूर्ख हैं, मतलब अंधे हैं, मूक हैं, मिनमिन हैं, उन्मत्त है, पागल हैं, तो माता पिता के संतानें पिता के तुल्य क्यों नहीं होती? मतलब जैसे माँ बाप किसी के बिल्कुल फाइन ओके हैं, लेकिन उनके बच्चों में ऐसी प्रॉब्लम क्यों हो जाती है फिर? जब आप बोल रहे हो माता पिता से उत्पत्ति हो रही है उनकी, तो जैसे माता पिता वैसे होने चाहिए बच्चे, तो हमेशा ऐसा तो नहीं होता। तो फिर उसको भी इन्होंने आगे जो वो अलग उससे बताया है। सतारह नंबर श्लोक में आइए आप, सेवनटीन नंबर श्लोक, उसका अलग तर्क दिया, उस पे हमें आने की ऐसी जरूरत नहीं है कि क्या क्यों बोला गया। आप सतारह नंबर श्लोक में आइए, सेकंड लाइन में, इसको आप इंपॉर्टेंट सेकंड लाइन में बोला, तत्र उच्यते यस्य यस्य अंग अवयवस्य बीज भागे उपतप्तो भवति तस्य तस्य अंग अवयवस्य विकृति उपजायते। उन्होंने बोला, क्वेश्चन पूछा था ना अभी उन्होंने कि अगर आप बोल रहे हो माता पिता आदि भावों से उत्पन्न हो रहे हैं तो फिर बच्चों में विकृति क्यों आ जाती है, जबकि माँ बाप ठीक हैं, सात्म्य का सेवन कर रहे हैं, आत्मा भी ठीक है, सब कुछ ठीक है, प्रॉपर है, किसी कोई है आपके पास ऐसे माता पिता जिनके सब चीजें ठीक है, फिर भी उनके बच्चों में ऐसी प्रॉब्लम क्यों हो रही है? तो बोलते हैं जो बीज उत्पादक जो भी हैं, जो गर्भ का उत्पादन कर रहे हैं, जो भी बीज हैं आपके या बीज भाग हैं, उनमें जिन जिन अवयवों पे उपतप्त हो, वो दूषित हो जाएं अगर मिलने के टाइम पे, तो क्या होगा, जिनमें जैसी विकृति हो उस उस अंग की विकृति बच्चे में देखने को मिलेगी। मीन जैसे जो है वो क्रोमोसोम है, उसके ऊपर कौन सी जीन विकृत हुई है, कौन सी जीन इफेक्ट हुई है, तो बच्चे को कौन सी बीमारी होगी, इस तरीके से इन्होंने बोला। मतलब देखिए कितना साइंटिफिकली उसको चीज को बोला गया कि जो भी है बीज, एक क्रोमोसोम है, उस पे कोई जीन है, उसका बीज भाग दूषित है, कोई जीन इफेक्ट हुई है, फिर बच्चे में उसी जीन से रिलेटेड जो वो इन फ्यूचर बनाने वाली थी उसमें वो पार्ट दूषित हो जाता है, ऐसा इन्होंने बोला गया। नेक्स्ट हमारा आता है चौबीस नंबर श्लोक में आइए आप, चौबीस नंबर श्लोक सेकंड लाइन में हाईलाइट करना, न ही एको वर्तते भावो वर्तते न अस्य हेतु का। मीन्स बोलते हैं भाव उत्पत्ति धर्म पदार्थ कभी भी अकेला नहीं उत्पन्न होता, उत्पत्ति धर्म पदार्थ बिना किसी कारण के नहीं होते, मतलब साधन रहित नहीं है, हर चीज कोई ना कोई चीज किसी ना किसी रीजन की वजह से हो रही है, अकेले उत्पन्न नहीं होती, कुछ ना कुछ उसके पीछे रूट कॉज उसका होता ही है, ऐसा बोला गया। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे रेफरेंस बेस्ड क्वेश्चन हमने आपको बताया रेयर आते हैं अब। तो इस चैप्टर में ये जो भाव है माता पिता आशा रस, कौन से उत्साह कौन कौन से में आ रहा है, स्वर वर्ण कौन से में आ रहा है, या फिर कितने होते हैं मातृज भाव, पितृज भाव, सिरा स्नायु धमनी कौन सा विकार है, मतलब कौन सा भाव है, प्राणानुबंध कौन सा विकार है, उत्साह कौन सा, इनको आपने अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, याद करने। ये नहीं है कि ये जो हमने लिखवाया कि आ, आशा है स्वर वर्ण की, रस में उत्साह या सर में उत्साह या फिर स्मृति को आम से द्वेष, बस इतना पढ़ लिया और नंबरिंग पढ़ ली, नहीं, पूरा एक्सप्लेन भी तो हमने आपको बताया ना इनको कि पूरे आत्मज भाव आपको याद एक बार करने हैं। एट द एंड क्या होता है, जब आप एग्जाम के लिए पढ़ोगे, एग्जाम में आपके एक महीने आपको सारी चीजें फिनिश करनी है, जब संहिता पोर्शन पढ़ते हैं ना, फिर उसको आप जल्दी जल्दी इस तरीके से पढ़ सकते हैं। लेकिन अब आपके पास टाइम है, पहली बार आप उस चीज को इतना डीपली पढ़ रहे हैं, तब सारा पढ़ना चाहिए आपको, ठीक है। ध्यान से पढ़ना, इस चैप्टर में से जो क्वेश्चन है इसी में से आता है, यही भाव बताए गए हैं, ठीक है।